हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आइए अब Human Health Disease का हम लोग नेक्स्ट टॉपिक कवर करने वाले हैं। टॉपिक क्या है बताइए सब लोग? Immune system in the body. किसकी बॉडी में? ह्यूमन के बॉडी में, ठीक है। यहाँ हमने ह्यूमन के बारे में बात की, ये चैप्टर ह्यूमंस के लिए है, ये आपको पहले मैं बता चुका हूँ। और आज मैंने चैप्टर्स का नाम थोड़ा शॉर्ट में लिखा है, लिखने में मुझे बड़ी तकलीफ होती थी, बहुत बड़ा बड़ा लिखना पड़ता था, Human Health and Disease. ऐसी बात नहीं मैं लिख भी सकता था, लेकिन सोचा आज एच एच डी कर देते हैं, Human Health and Disease. किसी को कोई एतराज़ है? अगर एतराज़ हो तो मैसेज डाल देना अंदर नीचे, मैं अगले लेक्चर में पूरा लिख दूंगा, ठीक है ना। तो Human Health and Disease, H H D, वो वाला एच डी मत समझना, एच डी प्लस नहीं, फुल एच डी नहीं है। तो आइए अब नेक्स्ट टॉपिक कवर करने वाले हैं हम लोग। तो अब हम लोग जानेंगे कि हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो किन किन चीज़ों से मिलकर बना है। तो आपको थोड़ा बहुत तो अंदाज़ा हो ही गया होगा, इतनी दिन से मैं बात कर रहा हूँ किन किन चीज़ों का। हमने पिछले लेक्चर्स में भी बात की कि मेमोरी बेस्ड ये सारी चीज़ें, vaccine, vaccine and immunization, vaccination and immunization, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, और भी सारी चीज़ें हम लोगों ने discuss की, कौन उन्हें प्रोड्यूस कर रहा था। हम लिम्फोसाइट सेल्स की बात भी पीछे कर चुके हैं। तो अब जानना होगा कि इम्यून सिस्टम किन किन चीज़ों से मिलकर बना है, ठीक। तो इसके लिए आपको पहले समझना होगा कि किन किन चीज़ों से मिलकर बना है। फिर हम लोग जानेंगे कि ये चीज़ें होती कहाँ पर हैं, ये घटनाएं किन जगहों पर हो रही हैं और कौन रिस्पॉन्सिबल है इन चीज़। आज हम लोग इम्यून सिस्टम को पूरी तरीके से ख़त्म करने वाले हैं और अगले लेक्चर पर हम लोग एक नई डिजीज़ कह सकते हैं आप, एड्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज़रूरी होगा आपको पढ़ना। देखिए, सोशल अवेयरनेस के लिए बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़ना कुछ ज़्यादा ही ज़रूरी होता है। बात ये नहीं है कि आप एग्जाम से कितने क्वेश्चन आएंगे, बात यह है आप व्यवहारिक जीवन, जीवन में यदि यह डिजीज़, यह कोई भी यह टॉपिक आपके लिए आता है, देखिए ह्यूमंस के बारे में जानना तो हमारा कर्तव्य ही है, बाकी तो सिलेबस हमारा है, हमें सबके बारे में जानना है, लेकिन अपने बारे में तो स्पेशली इस तरीके से जानना है कि कोई हमें चकमा ना दे सके। तो आइए हम लोग आते हैं immune system in the human body. तो मैंने यहाँ तक कि लिख भी दिया है कि Human Immune System में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। आप देखते हैं लिम्फॉइड आर्गन होते हैं इसमें, ठीक है। लिम्फॉइड आर्गन दो भी दो तरह के होते हैं, प्राइमरी एंड सेकेंडरी, ठीक है। प्राइमरी lymphoid ऑर्गन कौन होते हैं? Bone marrow and thymus. Thymus की मैं आपको पोजीशन बता दूं, अभी तुरंत जस्ट बता रहा हूं आपको। फिगर एनसीईआरटी में बना हुआ है, पेज नंबर आपको मैं बता दूं, आप पहुंच सकते हैं पेज नंबर पर एक सौ तिरपन, one fifty three page number है एनसीईआरटी ट्वेल्थ का, ठीक, Human Health and Disease वाले चैप्टर में। तो लिम्फॉइड ऑर्गन दो तरह के होते हैं, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। जो प्राइमरी होता है वहां पर क्या होता है, वहां पर ओरिजिन होता है लिम्फोसाइट्स का, और क्या होता है वहां पर, वहां पर मैचुरेशन होता है, और मैचुरेशन के बाद ये कहाँ जाती हैं, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में। और सेकेंडरी लिम्फॉइड जो ऑर्गन होते हैं वो क्या प्रोवाइड करते हैं आप जानते हैं? प्राइमरी में तो ओरिजिन हो रहा है किसका, लिम्फोसाइट्स का, और इनका मैचुरेशन हो रहा है, लेकिन सेकेंडरी जो लिम्फॉइड ऑर्गन होते हैं वो एक प्लेस प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि क्या होता है, आप अपने व्यवहारिक जीवन में ऐसे सोचिए कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मारपीट करने वाले होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो प्लेस डिसाइड करते हैं कि मारपीट होना कहाँ है, कहाँ से मारपीट के भागा जा सकता है। ऐसे होता है ना, देखे होंगे चाय की दुकान पर मिलो, वहाँ हमारी अच्छी पकड़ है, वहाँ हमारे विरोध में कोई बोलेगा नहीं, वहीं मारेंगे उनको, ऐसे होता है ना। हाँ बिल्कुल यही, भाई यूपी बिहार के हैं, इतना समझते ही हैं किसको कहाँ मारना है, ठीक है। तो उसी तरीके से बिल्कुल यहाँ भी होता है कि प्राइमरी जो लिम्फॉइड ऑर्गन है वो मैचुरेशन और ओरिजिन में हेल्प करते हैं लिम्फोसाइट्स के, और जो सेकेंडरी वाले हैं वो एक स्थान प्रोवाइड करते हैं कि यह बिल्कुल अच्छा प्लेस है, यहीं पर एंटीजन और लिम्फोसाइट्स का यहीं मिलन होगा, यहीं पर लड़ाई होनी है, और यहीं लड़ाई होगी तो हमारा जो लिम्फोसाइट्स है वो बेहतर से बेहतर तरीके से काम करेगा और जो पैथोजन है उसको ख़त्म कर सकेगा। तो मैंने आपको लिम्फॉइड ऑर्गन्स के बारे में बता दी, बता दिया, ठीक है। Human Immune System में लिम्फॉइड ऑर्गन का क्या रोल है मैंने आपको बता दिया कि दो तरह के हैं, ठीक। उसके बाद टिश्यूज़, टिश्यूज आपने बहुत सारे टिश्यूज सुने होंगे जो कि हमारे इम्यून सिस्टम में हेल्प करते हैं। अभी आप इलेवेंथ में भी पढ़ के ही आए हैं, ठीक है, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स वाले चैप्टर में। तो ब-, यहाँ मैं ज़्यादा नहीं discuss करूँ क्योंकि जो सिलेबस की चीज़ें वही discuss, discuss तो सब कुछ होगा, हर चैप्टर हर पॉइंट discuss होगा। फिर अगर आप कहेंगे तो मैं टिश्यूज जो हैं जो इम्यून सिस्टम को मेंटेन करते हैं उनके लिए मैं अलग से लेक्चर बना दूंगा, अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है एक शॉर्ट लेक्चर में डाल दूंगा, लेकिन यहाँ पर बातें थोड़ा शॉर्ट में करने वाला हूँ। उसके बाद सेल्स, सेल्स के बारे में भी आप पढ़ ही चुके हैं कि कौन सी सेल्स होती हैं कि जो इम्यून सिस्टम के लिम्फोसाइट्स, भाई वो सेल ही तो है और क्या है, ये सारी चीज़ें सब सेल्स में। Soluble molecules like antibodies, antibodies को आप जान ही गए हैं कि एंटीबॉडीज किसके लिए प्रोड्यूस होती है, एंटी किसी के विरोध में उत्पन्न हो रही है, किसके, एंटीजन को मारने के लिए, एंटी उसके एंटी में है। एंटी मतलब क्या होता है, किसी के विरोध में कोई चीज़ उत्पन्न हो जाए वही एंटी है। मतलब जैसे कि कोई गवर्नमेंट है उसके एंटी में जो बैठता है वही तो होता है जिसे हम अपोजिशन कहते हैं, ठीक। तो वही चीज़ें हैं यहाँ पर कि Human Immune System किन किन चीज़ों से मिलकर बना है, lymphoid organs, tissues, cells, soluble molecules like antibodies, ठीक। अब एक चीज़ ये भी जान लीजिए कि एंटीबॉडी जो होता है वो सॉल्युबल मॉलिक्यूल है, ये आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और Human Immune, Immune System में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, आप ये चीज़ें तो बिल्कुल ध्यान में रखिए, आप चाहे तो इसको नोट भी कर सकते हैं, एनसीईआरटी में दिया गया है।
उसके बाद लिम्फॉइड ऑर्गन, मैंने आपको बता दिया कि जहां पर ओरिजिन होती है, मैचुरेशन होता है और प्रोलिफरेशन होता है ऑफ लिम्फॉइड्स अकर, मतलब जहां पर ये बनते हैं, मैच्योर होते हैं और यहीं से ये पूरे शरीर में फैलते हैं। क्योंकि देखो किसी भी अंग में आपको डिजीज हो सकती है, ये तो कोई कहा नहीं गया है कि हार्ट में डिजीज है तो कि सबको हार्ट में होगा, पूरी दुनिया हार्ट से ही परेशान है। भाई किसी को किडनी में परेशानी है, किसी को लीवर में परेशानी है, किसी को कहीं और किसी बॉडी पार्ट्स में प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या करेगा, लिम्फॉइड ऑर्गन में क्या होगा, where origin are maturation and proliferation of lymphocytes occur, मतलब यहीं से लिम्फोसाइट्स का आना जाना, मतलब यहीं पर एक चीज कह सकते हैं, जैसे कि भोजन क्या होता है, जैसे हमारे जो आर्मी है और जो हमारी सिक्योरिटीज हैं, सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, उनके लिए एक डिपो बनाया गया होता है। क्या मतलब एक आप कह सकते हैं कि एक जगह बनाई गई होती है जहां पर खाद्य सामग्री का को संग्रह किया जाता है और वहीं से डिलीवर किया जाता है पूरे जो है उनके पूरे डिपार्टमेंट के लिए। जैसे कि अभी ये राशन कार्ड जो बना है सभी का, राशन कार्ड वालों का जो राशन आता है ये कहीं ना कहीं एक, एकत्रित होगा ना, उसी तरीके से ये भी करते हैं कि जो लिम्फॉइड ऑर्गन है यहीं पर लिम्फोसाइट होता है, यहीं से सब जगह जाता है। जैसे राशन सब जगह वहीं से एक ही जगह से जाता है, पूरा भारत सरकार केंद्र सरकार वहीं से देती है सबको, बिल्कुल ऐसे समझिए व्यवहारिक तौर पर, ठीक है। तो वही चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि लिम्फॉइड ऑर्गन दो तरीके के होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी कौन कौन है, bone marrow and thymus. Bone marrow बचपन से पढ़ रहे हैं, इलेवेंथ में भी आप पढ़ चुके हैं बोन मैरो। यहीं पर जो है आरबीसी जो है ये जो है यहीं पर निर्माण होता है, आपने ऐसा पढ़ा होगा कि आरबीसी का निर्माण बोन मैरो में होता है, ठीक है। थाइमस भी आप पढ़ चुके हैं। अच्छा थाइमस कहाँ होता है, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है कि थाइमस की पोजीशन क्या है। थाइमस आप दोनों आपके ब्रेस्ट हैं, ब्रेस्ट बोन, यहाँ के बिल्कुल एकदम ही सेंटर पे होता है थाइमस। यहाँ जहाँ मेरा माइक लगा है ना, देख रहे हैं आप, बिल्कुल यहीं, बिल्कुल सीधे यहीं पे थाइमस होता है। और आपको एक चीज़ थाइमस के बारे में एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैं बता दूं कि यहाँ नहीं लिखा गया है, लेकिन इसमें हो सकता है शायद लिखा हो एनसीईआरटी, मैंने एनसीईआरटी पढ़ी नहीं है। तो थाइमस जो होता है, जब बच्चे मतलब जब बेबी बर्थ होता है, बेबी का जब बर्थ होता है ना, बहुत बड़ा होता है वो, और जैसे जैसे हम बड़े होते हैं ना, थाइमस की साइज छोटी होती जाती है। बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है कि मतलब हमारा शरीर बढ़ रहा है और थाइमस छोटा होता जा रहा है। भाई क्या ऐसा है, यही तो मानव जीवन है, यही यहीं से तो प्रूफ होता है कि शायद गॉड हैं। ठीक, मैं किसी चीज़ को ये नहीं कह सकता कि कौन है क्या है, लेकिन यही चीज़ें हैं जो हमें साइंस, जो साइंस को सोचने पर मजबूर करती हैं कि हम सही हैं या गलत हैं। हर जगह हम किसी चीज़ को चुनौती नहीं दे सकते, ठीक है।
उसके बाद दो तरीके का बोन मैरो एंड थाइमस, ये क्या है, primary lymphoid organ. Primary lymphoid organ भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिए और बिल्कुल एकदम याद रखिए। जो भी लोग हैं आप ये जान लीजिए कि ये बिल्कुल एकदम दिमाग में बसा होना चाहिए, चाहे किताब में ना हो, किताब में ऐसे फाड़ के घोर के पानी मिला के इसे पी लीजिए, ठीक है, लेकिन याद होना चाहिए। याद नहीं होगा तो मतलब एग्जाम में कर नहीं पाएंगे, बुक में ऐसे लिखा का लिखा रह जाएगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। आ गया ऑप्शन में, चार ऑप्शन में आ गया मारने के लिए कि प्राइमरी लिम्फाइड ऑर्गन ट्रिक करो, आपको पता ही नहीं क्या है। और नॉर्मल से सिंपल से क्वेश्चन, चार नंबर गए, चार क्या पांच नंबर गए, एक नंबर माइनस भी होता है, सिंपल। और सेकेंडरी लिम्फाइड ऑर्गन कौन है? Spleen, lymph nodes, tonsils, Peyer's patches of small intestine, ठीक। ये क्या है? सेकेंडरी लिम्फाइड ऑर्गन है। यही तो प्रोवाइड करते हैं क्या, मार धाड़ की जगह, किससे? लिम्फ, लिम्फोसाइट्स की एंटीजन से, ठीक। बिल्कुल दिमाग में एकदम बस गया, हर चीज बस गई ना, वही है चाय की दुकान जहां मारेंगे वही वाली है बात, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको कंफर्म। अच्छा, स्प्लीन के बारे में आप लोग सुन भी चुके होंगे कि स्प्लीन में ही आरबीसी जो है इकट्ठा होती है, graveyard of graveyard of RBC इसी को कहते हैं, किसको? स्प्लीन को। बिल्कुल एकदम दिमाग में बसा लीजिए, कुछ चीज़ें हैं जो माइंड में एकदम सेट होनी चाहिए। क्या ग्रेवयार्ड ऑफ मतलब ये इसकी कब्र समझिए, इसका मतलब जो है एक तरीके से जितने भी आरबीसी नष्ट हो रहे हैं सब वहीं स्प्लीन में ही इकट्ठा हो। ओके, तो आगे के टॉपिक्स में आता हूँ, क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। अभी थोड़ी आपकी एनसीईआरटी भी देख ली जाए, ये तो हुई ऊपर ऊपर ज्ञान की बातें कि क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर। तो और भी कुछ चीज़ें हैं इसमें कि लिम्फॉइड टिश्यूज़ के बारे में, ठीक है। टिश्यूज़ के बारे में थोड़ा बहुत इसमें दिया गया है कि lymphoid tissues is located within the lining. अभी पूरा पढ़ूंगा, अभी आप, अभी आप पढ़ने के चक्कर मत पड़िए। Lymphoid tissue also located within the lining of major tract, मतलब लिम्फॉइड टिश्यू कहाँ कहाँ होते हैं? Respiratory, digestive and urogenital tract में होते हैं, अंदर से होते हैं, ठीक है। अब अंदर से ही तो होंगे, जो जाएगा एंटीजन वो अंदर, जब आप खाएंगे खाने के साथ एंटीजन तो अंदर ही तो जाएगा। जो जो हमारे यूरोजेनाइटल ट्रैक्ट होंगे और जो है हमारे रिस्पायरेटरी डाइजेस्टिव ट्रैक्ट होंगे, तो उन्हीं में हो गए, ठीक है। टिश्यूज उसी में होंगे जो इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। आप कितनी बैक्टीरिया खा रहे हैं, कितने वायरस खा रहे हैं, आप सोच भी नहीं सकते हैं, लेकिन वही है, हमारा शरीर विचित्र है और इसीलिए उसको सबको मार के गिरा देता है, ठीक है। और कुछ ही ऐसे बैक्टीरिया हैं, कुछ ही ऐसे वायरसेस हैं, कुछ ही ऐसे फंजाई हैं, कुछ ही ऐसे हेलमिन्थीज हैं जो हमको डिजीज़ दे पाते हैं, ठीक। बाकी सब हमारा शरीर सबको झेल ले जाता है, ठीक।
और ये कितने हो सकते हैं? पचास परसेंट हो सकते हैं, ठीक है। जितने लिम्फॉइड टिश्यू हैं उनमें से पचास परसेंट टिश्यू इसका होता है, ठीक। अभी मैं चल रहा हूँ, सोच रहा हूँ पूरा पढ़ लिया जाए, पूरा एक तरफ से पढ़ लिया जाए। और मैंने आपको बताया था स्प्लीन के बारे में ना, ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी, इसको बिल्कुल याद रखिए। और आरबीसी को और क्या कहते हैं, किसी को पता है? इसको पता हो पहले कमेंट में लिखो, उसके बाद आगे लेक्चर देखो। सोच लो एक बार, एक दो सेकंड का मौका दे रहा है। इरिथ्रोसाइट नहीं पता था तो जान लीजिए, आरबीसी का दूसरा नाम है, ठीक। तो आइए आइए अब हम लोग पढ़ते हैं, ज़्यादा समय न व्यतीत करते हुए। और इस लेक्चर को आज हम लोग सोच रहे हैं यहीं पर इसको ख़त्म करेंगे। Immune system in the body बिल्कुल एकदम ख़त्म। इसके बाद शुरू करेंगे एड्स, और एड्स पहले इसके बाद का लेक्चर होगा, उसके बाद कैंसर, इसी तरीके से पूरा एकदम ख़त्म। सोच रहे हैं चार लेक्चर में ज़्यादा से ज़्यादा पूरा चैप्टर हो जाए ख़त्म। इसके बाद आप लोग हमें बताइएगा, हमारा टेलीग्राम चैनल होगा, मैं अभी कमेंट में दे दूंगा चैनल को, और आप डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा मैं चैनल को, और वहाँ पर आप जाके ज्वाइन करिएगा हमारे चैनल को। आप जो बताएंगे वही चैप्टर पहले स्टार्ट होगा, लेकिन हाँ ऐसा बताइएगा जिससे इस चैप्टर का थोड़ा बहुत रिलेशन हो या अन्य किसी चैप्टर को पढ़ाने से पहले उसे पढ़ाया जा सके, ठीक है। तो आइए, the immune the human immune system consist, ये पेज नंबर आप लोग 153, twelfth biology. The human immune system consists of lymphoid organs, tissues, cells and soluble molecules like antibodies. मैंने आपको बता दिया कि जो है Human Immune System में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। As you have read, immune system is unique in the sense that it recognizes foreign antigen. मतलब हमारा आप ये सब चीज़ें मैंने ब-, मैं बता चुका हूँ कि हमारा इम्यून सिस्टम इन चीज़ों में सक्षम है कि वो पहचान लेता है हर चीज़ को कि कौन एंटीजन है, कौन क्या है, कौन अपनी सेल है, ठीक। The immune system also play an important role in allergic reaction, autoimmune diseases and organ transplantation. अच्छा एक बात बताइए, जो कल मैंने पिछले लेक्चर में ऑटो इम्यून डिजीज बताया था, क्या थी वो? लेक्चर में आप कमेंट में लिखिए ऑटो इम्यून डिजीज लगा के डैश लगा के पहले लिखिए, उसके बाद एक लेक्चर देखिए, ठीक है। ऑटो इम्यून डिजीज में लिख दीजिए, ठीक। ऑटो इम्यून डिजीज क्या थी? आर्थराइटिस, रूमेटाइड आर्थराइटिस। आपको नहीं याद है, मुझे याद है, एग्जाम आपको देना है। Lymphoid organs, there are organs where origin and are maturation and proliferation of lymphocytes occur. The primary lymphoid organs are bone marrow and thymus. ठीक है, प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन यही है where immature lymphocytes differentiate into antigen sensitive lymphocyte. ठीक है, एंटीजन सेंसिटिव का मतलब क्या है कि एंटीजन के प्रति ये सेंसिटिव लिम्फोसाइट्स हैं, ठीक है, मतलब तभी तो उनको मारेंगे, संवेदनशील होगा जब कोई व्यक्ति, तभी तो उन सिचुएशंस को का वो विरोध करेगा। जैसे आप गर्मी के प्रति संवेदनशील नहीं है, गर्मी कितनी भी हो रही, बगल वाला मर रहा है, आपको क्या मतलब है पंखा चलाएं कि न चलाएं। अब बगल पड़ोसी मर रहे हैं, पता लगा आपके कमरे में कोई बैठा है बेचारा, वो मर रहा है पंखे से, और आपको तो कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि आपको तो कोई सेंसिटिव है ही नहीं है गर्मी के लिए। तो इस यही बात है। तो antigen sensitive lymphocytes, after maturation the lymphocytes migrate to secondary lymphoid organs, are, हाँ, lymphoid organs like spleen, lymph node, tonsils, Peyer's patches of small intestine and appendix. मैंने शायद कुछ भूल गया हूँ, मैं सोच रहा हूँ Peyer's patches of small intestine के बाद मैं अपेंडिक्स लिखना भूल गया हूँ, तो अपेंडिक्स भी मैं लिख देता हूँ कि नहीं तो कुछ लोग बोलेंगे कि मैंने लिखा नहीं अपेंडिक्स, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ अपेंडिक्स को, ठीक है। अपेंडिक्स भी भैया सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन है, जिसको नहीं पता जान लीजिए, लिख लीजिए बिल्कुल एकदम अपेंडिक्स। अभी मैं हट जाऊंगा, आप लिख लीजिएगा, अभी परेशान मत होइए, अभी आप पढ़िए, ठीक, मौका दिया जाएगा सब चीज़ के लिए। तो appendix, the secondary lymphoid organs provide the site for interaction of lymphocyte with the antigen. Secondary lymphoid organ बताया था, इस साइट प्रोवाइड करते हैं जहां पर इंटरेक्शन होता है लिम्फोसाइट का एंटीजन से। यही तो है वो चाय की दुकान, चाय टप, चाय की टपरी जहां मार होती है, ठीक है। Which then मार होती है, इसका नहीं मतलब नहीं चाय की टपरी आज हेरो अब कहाँ मार करना है, ये मत खोजना चाय की टपरी खोजेंगे अब मार करेंगे। पहलो पढ़ो, पहलो पढ़ो सब लोग, चलो। Which then proliferate to become effector cell. The location of various lymphoid organs in the human body is shown in figure 8.5. The bone marrow is the main lymphoid organ where all blood cells including lymphocytes are produced. मैंने आपको बताया था कि बोन मैरो में जो है आरबीसी प्रोड्यूस होती। जो मैं बोलता हूँ, जो शब्द बोलता हूँ, वो शब्द आप याद रखिए। बुक में तो बहुत कुछ लिखा गया है, लेकिन जो बोलता हूँ वो तो ज़रूर याद होना चाहिए आपको, ठीक है। क्योंकि जो मैं बोलता हूँ वो शायद लिखा भी ना हो, लेकिन वो चीज़ें आपके लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। The thymus is a lobed organ. Thymus क्या बताया, बताया लोब्ड ऑर्गन है, located near the heart and beneath the breast bone. मैंने आपको बताया था ब्रेस्ट बोन के ही बीच में होता है ना, और जो है हार्ट के पास में, नियर द हार्ट, ठीक है। उसके बाद क्या है इसमें, the thymus is quite large at the time of birth. Birth के समय क्या होता है, थाइमस लार्ज होता है, but keeps reducing in size with age. लेकिन ये साइज एज बढ़ने के साथ किसकी साइज क्या होती है, घट जाती है। By the time puberty is attained it reduced to a very small size. Both bone marrow and thymus provides micro environment for the development and maturation of T lymphocyte. Bone marrow और थाइमस क्या करते हैं, माइक्रो एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं, किसके लिए, मैचुरेशन ऑफ टी लिम्फोसाइट। ये भी भैया बहुत ज़रूरी है, ठीक है, कि पूछ सकता है कि माइक्रो एनवायरनमेंट कौन प्रोवाइड करता है जो है डेवलपमेंट के लिए टी लिम्फोसाइट, तो बोन मैरो एंड थाइमस, आप इसको याद रखिएगा।
The spleen is large bean shaped organ. देखिए शेप आपको मैच करने, मैचिंग में दे सकता है, मैचिंग कॉलम में आपको दे सकता है कि जो है ऐसे दे देगा कि स्प्लीन, उसके बाद उसका जो है क्या पूछ लेगा आपसे, उसको पे उसका शेप पूछ लेगा, तो आप बीन शेप्ड याद रखिए, बीन शेप्ड, बीन शेप्ड, ठीक है। मैं यहाँ पे ऐसे क्लिक करके ऐसे लिख दे रहा हूँ, ये है आपका स्प्लीन, देख रहे हैं स्प्लीन ये है ना, यही तो है स्प्लीन, ऐसे बीन शेप्ड, बीन शेप्ड। अभी आप लिख लीजिएगा, मैं अभी रुक जाऊंगा, हट जाऊंगा, आप लिख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बीन शेप्ड हो गया, कहाँ गया भाई, हाँ तो यहाँ पर हो गया बीन शेप्ड। तो अब आते हैं हम लोग कि स्प्लीन इज आल्सो, देखिए spleen is large, it mainly contain lymphocytes and phagocyte act as, हाँ तो स्प्लीन पे आइए, यहाँ पर दिया गया है कि both bone marrow and thymus provide micro for the development and maturation of T lymphocyte. The spleen is large bean shaped organ. It mainly contains lymphocytes and phagocytes. It acts as a filter of blood by trapping blood borne microorganism. ठीक है। Spleen also has a large reservoir of erythrocyte. Spleen क्या है? लार्ज रिजर्वायर ऑफ इरिथ्रोसाइट, वही ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी, वही सेम क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। The lymph nodes are small solid structures located at different points along the lymphatic system, ठीक है। Lymph nodes serve to trap the microorganism or other antigen which happen to get into the lymph and tissue fluid. Antigens trapped in lymph nodes are responsible for the activation of lymphocyte present there and cause the immune response. देखिए जो लिम्फ नोड है, ये लिम्फ नोड कहाँ गया? इधर ऊपर मैंने लिखा था शायद कहीं लिम्फ नोड, देखो कहीं लिखा गया है लिम्फ नोड, हाँ ये लिखा गया है, आप देखिए, ये देखिए, ये, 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 ये बिल्कुल एकदम बिल्कुल ये, ये, ये लिम्फ नोड दिया गया ना। ये लिम्फ नोड भैया बहुत इंपॉर्टेंट, कैसे इंपॉर्टेंट है? यहीं पर जब कोई एंटीजन ट्रैप होता है तभी लिम्फोसाइट एक्टिव, एक्टिवेटेड होता है, मतलब जब यहाँ ट्रैप होगा तो सब कुछ एक्टिवेटेड हो जाएगा। जैसे कैसे आप ऐसे कह सकते हैं, जब रडार में जो है हमारे देश में जो रडार होती हैं, जो हम सभी सुरक्षा एजेंसियों के पास, जब कोई मिसाइल आने वाली होती है, जब वो रडार की पकड़ में आ जाती है, सब सिस्टम अपने आप एक्टिवेट हो जाता है, ऑटोमेटिक अपडेट, तुरंत सब कुछ एक्टिव हो जाएगा और तुरंत जो है हमारी डिफेंस मिसाइलें उसके लिए दौड़ पड़ेंगी और सब लोग चौकन्ने हो जाएंगे, किसी ने आक्रमण किया है और वो हमारे रडार की पकड़ में आ गए। बिल्कुल वही बात इसके साथ है कि लिम्फ नोड जैसे ही उस एंटीजन ये पकड़ेगा, तुरंत जितनी लिम्फोसाइट होंगी वो क्या होंगी, एक्टिवेट हो जाएंगी, ठीक है। वही चीज़ बिल्कुल ये लाइन में दी गई है।
और there is a lymphoid tissue also located within the lining of major tracts, respiratory, digestive and urogenital tracts called mucosa associated lymphoid tissues. तो माल्ट का फुल फॉर्म क्या है? म्यूकोसा एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू। और it consist about 50% of the lymphoid tissue in human body. मतलब 50% of lymphoid tissue in human body क्या है? माल्ट। माल्ट, आप माल्ट याद रखिए, माल्ट 50%। देखिए ये है MALT, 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 MALT 50% of lymphoid tissue in human body, in human body, ठीक है। इसको मैं गोला कर दे रहा हूँ, नहीं तो आप थोड़ा कंफ्यूजन में आ सकते हैं, इसको अलग से लिखिएगा। माल्ट 50% याद रखिए, लिम्फॉइड टिश्यू जो ह्यूमन बॉडी में है उसका क्या है, 50% है, ठीक है। तो आज हम लोग लेक्चर यहीं पर रखते हैं। और लोकेशन आप एक बार याद रख लीजिए, लोकेशन थाइमस यहाँ पर है, ठीक है। और उसके बाद जो लिम्फेटिक वेसल्स हैं आप जान ही रहे हैं, यहाँ पर पैर में यहाँ नीचे लिम्फे-, लिम्फेटिक बोन्स होती हैं ना, तो वहीं पर लिम्फेटिक वेसल्स होती हैं, सिंपल सी बात है। आप थोड़ा गूगल भी कर लीजिए, लिम्फेटिक मतलब यहाँ कमर के नीचे ये हमारा पैर है बिल्कुल इधर, ठीक है, यहीं पर लिम्फेटिक बोन्स के पास। और थाइमस यहाँ बीच में होगा और लिम्फ नोड यहाँ जितने लिम्फेटिक के ऊपर वाले वेसल्स हैं उनके बीच बीच में ऐसे बिल्कुल एकदम नोड्स होंगे। नोड्स का मतलब आप समझे पॉइंट, एक पॉइंट, वहीं पर जो है जब एंटीजन ट्रैप्ड होते हैं तभी जो है पूरा एक्टिवेट हो जाता है, पूरा सिस्टम, पूरा जितने लिम्फोसाइट हैं सब एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक। तो आज का लेक्चर आप उम्मीद है समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी यदि आपको कोई समस्या होती है तो आप सभी से निवेदन है कि देखिए आप लोग अपने डाउट्स को बिल्कुल एकदम क्लियर रखिए, ये नहीं कि हाँ में हाँ मिलाइए, हमारे ही ज़रूरी नहीं है। तो आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग ज़रूर आएँ, सारे लेक्चर्स आप देखें, जिन लोगों ने पिछले लेक्चर्स नहीं देखे वो लोग पिछले लेक्चर्स देखें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।